लोगों को नमस्कार। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं सारे मेरे बच्चे? ठीक हैं? Are you well well? बताइए, क्या मेरी आवाज़ आप सभी लोगों को आ रही है? Can you hear me? आप सभी लोगों का स्वागत है, अभिनंदन करता हूं। आप सभी लोग बहुत आनंद में रहिए, खुश रहिए, आप आगे बढ़िए। आज हम क्या करेंगे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल का कोर्स हम लोग कर रहे हैं। This is political science optional course. और इसमें इसमें करोल, मेरा नाम रजनीश कुमार है, मैं डायरेक्टर हूँ रजनीश IAS अकेडमी का, और मैं करोल बाग और मुखर्जी नगर में पढ़ाता हूँ। मैं करोल बाग और मुखर्जी नगर में पढ़ाता हूँ political science optional. Is a bilingual course. और आज हमारा लेक्चर है छठवां। कौन सा लेक्चर है? छठवां। तो इस मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा कि इसके प्रीवियस लेक्चर भी आप देखते जाइएगा। मैं एक सिस्टमेटिक वे में सिस्टमेटिक वे में पढ़ा रहा हूं, इससे आपको कुछ बेनिफिट हो, इसीलिए I will humbly request you go through the all the previous lectures. अगर आप पूरे लेक्चरों के पास जाएंगे आपको सारी बातें समझ में आएंगी। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सारे लेक्चर देखते चलिएगा, नोट्स बनाते चलिएगा और आपको सारी की सारी चीज़ें समझ में आएंगी। इसके अलावा अभी हमारा कोर्स चालू हो गया है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। मैं पॉल-, मेरा पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल का कोर्स Unacademy पर चल रहा है, Unacademy पर चल रहा है, जिसमें रोज सुबह आठ बजे मैं क्लासेस ले रहा हूं। I am taking daily classes at eight o'clock. और आप का रैंक निकले इसके लिए हम कटिबद्ध हैं। We are fully committed that you score very very well in the political science optional. तीन सौ मार्क्स आपके निकले इसमें। इसके अलावा मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है इन लेक्चरों की। I have created a playlist. इस प्लेलिस्ट में मेरे प्यारे प्यारे बच्चों पुराने लेक्चर आ, लगे हुए हैं। अगर आप पुराने लेक्चर्स मेरे देखना चाहते हैं, सीक्वेंस से तैयारी करना चाहते हैं, आप यहां पर जाएंगे articulate इसमें आपको वो लेक्चर मिल जाएंगे। Today is lecture number five. ये ये प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्टों पर जाकर Unacademy PSR lecture, Unacademy PSR lecture, ये मैं आपको लिंक कर देता हूं, इससे आप पुराने सारे लेक्चर देख सकें और अपनी तैयारी को एक मजबूत रूप दे सकें। You can prepare and prepare handsomely for this exam. एक बार थम्स अप कर दीजिए तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग इस पॉलिटिकल साइंस की क्लास में आगे बढ़ते हैं। चलिए एक बार थम्स अप कीजिए सारे के सारे बच्चे, कौन कौन जुड़ा हुआ है हमारे पास बताइए। यस शिल्पी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपका रैंक निकले। मैं systematically, yes good morning Nirbhaya, आपको मैं प्लेलिस्ट इसमें पिंक कर दूंगा, आप प्लेलिस्ट देख लीजिएगा। इंग्लिश और हिंदी में क्लासें होंगी। अभी आठ क्लासें, एट क्लासेस लगी हुई है तेरह तारीख तक छह बजे। There are eight classes plan for all of you. Eight free classes on political science optional is planned for you so that you can crack this exam. ताकि रोज छह बजे आपके लिए क्लास होगी। तो जितने भी लोग का फायदा उठाना चाहते हैं, जितने भी लोग फायदा उठाना चाहते हैं वो इस क्लासों को, आठ फ्री क्लासेस को कीजिएगा। शाम को छह बजे होंगी। Every class will be at six P M. और पॉलिटिकल साइंस का मेरा कोर्स आ रहा है। इसके अलावा बहुत सारे कोर्सेज Unacademy पर अवेलेबल हैं। आठ तारीख से बैचेस चालू हो रहे हैं, आप आज ही ज्वाइन करना चाहिए। और जो भी ज्वाइन करना चाह रहा है, रजनीश IAS रेफरल कोड से आपको एडमिशन लेना है। रजनीश IAS रेफरल कोड से एडमिशन आपको लेना है। आइए अब आज की class without any further ado हम लोग आज की क्लास चालू करते हैं। क्या देखना है आज हमको? What we need to see today. आज हमें देखना है liberal theory, new liberal theory. पुराने लेक्चर में हम क्या देख चुके हैं? हमने ये देखा था कि 1950 के बाद what we have observe, what we have seen कि आफ्टर 1950, पहले के लेक्चर पांच हो चुके हैं, आप उन लेक्चरों को जरूर देखिएगा प्लेलिस्ट में जाकर, is my humble request. और आज हम उससे आगे की तैयारी कर रहे हैं। जो भी पॉलिटिकल साइंस में रैंक निकालना चाहते हैं, ये क्लास उनके लिए बहुत ही इमेंसली बेनिफिशियल रहेगी। तो आइए, आपको सब कुछ समझ में आएगा। 1950 के बाद मेरे प्यारे प्यारे लालों, इस दुनिया में पूंजीवाद बहुत ही ज्यादा अग्रेसिव होकर आगे बढ़ रहा था। It was very very aggressive. गरीबी अमीरी की खाई आ गई थी, गरीबी अमीरी की खाई आ गई थी। और तब सरकार कुछ नहीं बोलती थी। उन्नीस सौ अठारह सौ पचास से लेकर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का टाइम क्या है, 1750 टू 850। वहां पर कैपिटलिज्म बहुत आगे चल रहा था। There was much progress in capitalism. Capitalism was at the peak, capitalism at the peak. और उसका क्या प्रभाव पड़ा? गरीब गरीब होते जा रहे थे और अमीर अमीर होते जा रहे थे। क्या मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, अमीर अमीर होते जा रहे थे और गरीब गरीब होते जा रहे थे। मजदूर की हालत बुरी थी और इस दुनिया में खराब काम हो रहे। अब उसको ठीक करने के लिए लिबरलिज्म की, उसके लिए लिबरलिज्म की दूसरी विचारधारा आई, इसने मार्क्सवाद को, के डर को समझते हुए अपने आप को संशोधित किया, जिसका नाम क्या है? सकारात्मक उदारवाद, पॉजिटिव लिबरलिज्म। ने क्या बोला मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, what is his common point? कि भाई राज्य को वेलफेयर स्टेट होना चाहिए। A state should be a welfare state. अगर गरीबी को हटाना है, भुखमरी को हटाना है, तो राज्य को कल्याणकारी होना पड़ेगा। State should be a welfare state. राज्य को लिमिटेड स्टेट नहीं होना पड़ेगा। State should not be limited. सीमित राज्य से काम नहीं चलेगा कि वो अमीरों को मनमाना बिजनेस करने दे, नहीं, तो टैक्स लेना पड़ेगा। They have to tax a person, और टैक्स लेने के बाद गरीबों में बांटना पड़ेगा। सबको शिक्षा देनी पड़ेगी, हेल्थ देना पड़ेगा, पैसा देनी पड़ेगी, then only you can survive, वरना ये मानवता मिट जाएगी। और 1850 के बाद बहुत सारे फिलोसफर आए जिन्हें पॉजिटिव लिबरेटिज्म का समर्थक कहा जाता है, जैसे J S Mill, P H Green, Hobbes Howe. P H Green का नाम इसमें सबसे प्रमुख है। P H Green is the most important philosopher in this area. ने क्या कहा कि भाई संपत्ति पर रेगुलेशन करना पड़ेगा, मनमानी कमाने की हालत आप नहीं कर सकते। लोगों की बुनियादी जरूरत पूरी कराने के लिए राज्य को प्रॉपर्टी का रेगुलेशन करने की आवश्यकता है। State need to regulate the property. और गरीबों को क्या करे? गरीबों को शिक्षा दे, हेल्थ दे, ताकि सभी लोगों तक आजादी पहुंचे। और उन्होंने बोला जिस तरह से बीज से पेड़ बनता है, क्या मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इस तरीके से बीज से पेड़ बनता है, उसी तरह राज्य की ये जिम्मेदारी है, it is the responsibility of the state जो सभी लोगों को आगे बढ़ने के लिए प्रयास करे। और जब राज्य प्रयास करेगा अभी चीजें आगे बढ़ेंगी। When state is making an effort, then only we can grow. और इस विचारधारा से हराल्ड लास्की, हॉब्स हाउ, इन लोगों ने काम करना चालू किया। और पूरी दुनिया में 1850 के बाद पूरी दुनिया में राज्य का कैसा स्वरूप आया, राज्य कैसा हुआ, तो अमीरों से टैक्स लेकर, ध्यान से सुनना, गरीबों का ख्याल रखे। तो आप देखते हो फ्री में राशन मिल रहा है कोरोना काल में, फ्री में कोरोना की वैक्सीन मिल रही है, अनाज मिल रहा है। क्या ये विचारधारा पॉजिटिव विचारधारा है? The answer is yes. तो ये कहती है कि राज्य को सबका भलाई करने के लिए काम करना पड़ेगा, राज्य को स्कूल खोलने पड़ेंगे, राज्य को अस्पताल खोलने पड़ेंगे और अमीरों से टैक्स लेना पड़ेगा। अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन जी या अक्षय कुमार जी अगर एक करोड़ रुपए कमाएंगे तो क्या उनको 35 लाख रुपए सरकार को देना पड़ेगा? हाँ। फिर उस 35 लाख का सरकार क्या करेगी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? विधवा पेंशन में बांट देगी।
क्या विधवा पेंशन में बांट देगी, गरीबों में बांट देगी, रोड बनाएगी, स्कूल बनाएगी और सारी चीजों को बढ़िया करेगी। तो इस दुनिया में 1850 से 1950 तक एक ऐसा युग चला जहां राज्य लिमिटेड स्टेट से कैसा हो गया, वेलफेयर स्टेट हो गया। पुलिस स्टेट से कैसा स्टेट हो गया, पुलिस स्टेट से लोगों का भलाई करने वाला स्टेट हो गया। नेगेटिव लिबर्टी से कैसा स्टेट हो गया, नेगेटिव लिबर्टी से पॉजिटिव लिबर्टी वाला स्टेट हो गया। सौ साल का काल है। एक 1750 जहां अंधाधुंध औद्योगिकरण चल रहा था, पूंजीपति वर्ग कारखानों में, झुग्गियों में मजदूरों का शोषण कर रहे थे और उन कमी को देखते हुए 1850 के बाद ग्रीन, लास्की, हॉब्सहाउ, मिल जैसे फिलोसफर आए और इन्होंने बोला राज्य को हस्तक्षेप करना पड़ेगा। राज्य की नई थ्योरी आई जिसका नाम है वेलफेयर थ्योरी ऑफ स्टेट, और अमीरों से लो गरीबों को बांटो, अमीरों को लो गरीबों को बांटो। राज्य अपनी दुकानें खोले, पेट्रोल की कंपनियां खोले, स्कूल खोले, कॉलेज खोले, मदर डेयरी खोले, कपड़े की फैक्ट्री खोले, ताकि गरीबों का भला हो सके, वंचितों का भला हो सके और सारी चीजें आगे बढ़ सके। बताओ, पूरी दुनिया में जिस तरह का कैपिटलिज्म चल रहा है, क्या ये आपको समझ में आ रहा है? तो ये मॉडर्न लिबरलिज्म चल रहा था, वेलफेयर थ्योरी ऑफ स्टेट चल रहा था, क्या इतनी बात आपको समझ में आ रही है? अगर आपको इतनी बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, तो जरा एक बार यस करके बताइए। शिल्पा, निर्भया डोगरा, बाकी बच्चे कि हाँ भाई 1950 तक मेरे प्यारे प्यारे बच्चों सरकारें अपनी कंपनियां खोलने लगी थी। यस और नो? आपको 300 से ज्यादा मार्क्स लाने हैं, सारी चीजों को सीखना है बढ़िया तरीके से। शिल्पा, समझ में आ रही है बात? 1950 में सरकारें गरीबों की मदद करने लग गई थी। बाकी बच्चे गरीबों की मदद करने लग गई थी। 1950 के बाद ये काल आया।
तो क्या अब भी यही काल चल रहा है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? क्या आज भी यही काल चल रहा है जहां लोगों की मदद की जाती है, या फिर इस विचारधारा में कमी आई है? आंसर is कमी आई है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। क्यों? जब राज्य मॉडर्न लिबरलिज्म आया, सकारात्मक उदारवाद आया, तो क्या हुआ? जब 30 साल 40 साल लिबरलिज्म को हो गए तो लोगों ने क्या देखना चालू किया कि ये जो हमने नया राज्य बनाया है, पॉजिटिव संकल्पना गढ़ी है, पॉजिटिव संकल्पना घड़ी है, पॉजिटिव लिबरलिज्म लाए हैं, क्या इसका फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है? क्या इसका फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है? 1970 में 1970 में मेरे प्यारे प्यारे बच्चों नए फिलोसफर आए। उन्होंने सारी चीजों को डिस्कस देखना चालू किया कि ये जो न्यू स्टेट है, वेलफेयर जो स्टेट है, ये कैसे काम करता है। और उन्होंने क्या देखा मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, उन्होंने क्या देखा? उन्होंने देखा कि ये जो नई स्टेट है ये बेकार स्टेट है, ये जो न्यू स्टेट है ये एकदम घटिया स्टेट है। कैसे घटिया स्टेट है? ये अपनी मनमानी चला रहा है। जरा ध्यान से सुनना, अभी पांच दस मिनट जरा ध्यान से सुनना, पांच दस मिनट जरा ध्यान से सुनना, सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगा। न्यू लिबरलिस्ट थिंकर कौन कौन थे? न्यू लिबरलिस्ट थिंकर कौन कौन से थे? इन्होंने क्या क्या बोला? इन्होंने बोला मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, एक नई विचारधारा आई 1970 में। इसने क्या देखा? इसने स्टडी किया कि ये जो वेलफेयर स्टेट है, जो मोदी जी का राज्य है, मार्गरेट थैचर का राज्य है, ये कैसे काम कर रहा है। और उन्होंने ये पाया कि ये जो काम करने के तरीके हैं ये सही नहीं है, these are not appropriate.
इसमें स्टेट कैसा बन गया है। उन्होंने पूरी चीजों को स्टडी किया, एनालाइज किया कि 1950 के बाद जो ये व्यवस्था बनी है ये किस तरह की बनी है, सरकारें कैसे काम कर रही हैं। उन्होंने स्टडी करना चालू किया। उन्होंने स्टडी करके क्या पाया मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आपके लिए आठ सीक्वेंस से लेक्चर प्लान है पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल के। आई हम्बली रिक्वेस्ट यू कि आप सारे के सारे लेक्चरों को कीजिएगा, आपको पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल में बहुत फायदा होगा। तो भाई Robert Nozick, Milton Friedman, AJ Hayek, बीसवीं शताब्दी में जब ये फिलोसफर आए मेरे प्यारे प्यारे लालों, तो इन्होंने हर किसी चीज पर देखना चालू किया और देख के क्या पाया कि ये देश आजाद हो गए हैं अफ्रीका के, लैटिन अमेरिका के, लैटिन अमेरिका के, ये गरीब क्यों हैं, एशिया में गरीबी क्यों है, इन देशों में इतनी गरीबी क्यों है, भुखमरी क्यों है। इवन यूरोप के देश में भी बढ़ोतरी आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, there is a down sizing of GDP growth. इन्होंने स्टडी किया, AJ Hayek, Robert Nozick, Milton Friedman, और इन्होंने स्टडी करके क्या बताया कि भाई आपने ये कहा था कि गरीबी मिटेगी, आपने ये कहा था कि सबको शिक्षा मिलेगी, आपने ये कहा था कि मॉडर्न सिटी स्टेट में गरीबी मिटेगी, मजदूरों की दशा मिलेगी, अच्छा स्वास्थ्य होगा, जीडीपी ग्रोथ मिलेगी, पर ये सरकारें क्या ग्रोथ ला पाई? सरकारें ने अपने पेट्रोल पंप खोल दिए, सरकारी बैंक बना दिए, सरकारी स्कूल बना दिए, पेट्रोल पंप बना दिए, हर बार हर चीज में घुस गया राज्य कल्याण के नाम पे। चीन बन गया तानाशाही देश, रशिया बन गया चाना तानाशाही देश, पर क्या सचमुच में गरीबी मिटी? इन लोगों ने, नव उदारवादियों ने क्या पाया? नव उदारवादियों ने छह बजे डेली क्लास होगी मनोज चौरा, आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आठ नौ क्लासें मेरी प्लान है, सारी की सारी क्लासें आपको लेनी है। सारी पॉलिटिकल साइंस में तीन सौ से ज्यादा मार्क्स लाने हैं और सारी क्लासें आपको करनी है। तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, क्या पाया गया? ये पाया गया कि विकास इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि सरकार बिजनेस के अंदर घुस गई है।
और क्या सचमुच में वो बाजार में घुसकर खुद खुद की फैक्ट्री लगाकर, खुद की फैक्ट्री लगाकर, खुद की एचएमटी घड़ी बनाकर, कपड़े की चीजें बनाकर क्या वो उद्धार कर पा रही है? क्या वो खुद को ही उद्धार कर पा रही है? The answer is no. भ्रष्टाचार कर रही है। जो पूंजीपति लोग हैं उनसे तो ले रही है टैक्स, खूब सारा टैक्स जो मेहनत कर रहे हैं, और सरकार गरीबों में नहीं बांट रही है, खुद ही खा जा रही है। क्या 1850 के बाद जो वेलफेयर स्टेट बने, क्या भारत में गरीबी घटी? Answer is no. सरकारी स्कूलों में शिक्षा मिली? Answer is no. एक ऐसा मम्मी स्टेट खड़ा हो गया, नैनी स्टेट, तो मुफ्त खोरों को जन्म देता है। किसको जन्म देता है? मुफ्त खोरों को। बिजली फ्री में ले लो, बिजली फ्री में ले लो, पानी फ्री में ले लो, अनाज फ्री में ले लो। तो आदमी काम कर सकता है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, क्या वो काम करेगा? इसको ये पता है मेरे को एक दो रुपए तीन रुपए किलो अनाज मिल ही जाएगा, मुझे कोरोना का टाइम चल रहा है, मुझे अनाज फ्री में मिल ही जाएगा, मुझे किसान सम्मान योजना के तहत राशन फ्री में मिल ही जाएगा, मेरे को तो सरकार पेंशन देती है, क्या वो काम करेगा? बताओ। Will he perform any activity? क्या वो अर्थव्यवस्था में अपना अपना कोई योगदान निभाएगा? Will he have any kind of interest, economic interest? The answer is no. तो एक तरफ जो पैसा कमाना चाहते हैं उससे तीस तीस पैंतीस पैंतीस परसेंट आप टैक्स ले लेते हो। On the one side those people who are trying to earn the money, आप उनसे क्या ले ले रहे हो? टैक्स ले ले रहे हो। जो कमा रहा है, जो फैक्ट्री लगा रहा है, जो जीडीपी ग्रोथ करना चाह रहा है, और उसके पैसे पर क्या कर रहे हो? उसके पैसे पर क्या कर रहे हो? मुफ्त खोरों को जन्म दे रहे हो, मुफ्त खोरी को जन्म दे रहे हो। ऐसे लोगों को तो कुछ नहीं करना चाहते, बस बैठ रहे हैं। कैसा है ये वेलफेयर स्टेट? ना तो वेलफेयर ऐसा है, स्टेट ऐसा है कि इसके अंदर बहुत सारे लोग मुफ्त खोरे बैठे हुए हैं। मैनी मैनी मुफ्त खोरे are sitting in it. और कुछ लोग इनको, इनका ये जो फ्री में पीडीएस बांटा जा रहा है, फ्री में खाना बांटा जा रहा है, फ्री में इनको पेंशन दी जा रही है, फ्री में इनको खाना दिया जा रहा है, फ्री में इनको शिक्षा दी जा रही है, इसका अल्टीमेटली पैसा कौन पे कर रहा है? मेरे प्यारे प्यारे बच्चों बताओ, इनको जितना भी पैसा मिल रहा है कौन पैसे दे रहा है? अरे कैपिटलिस्ट लोग, पूंजीपति लोगों के सर पर तो कमा रहे हैं, हमारा ही पैसा तो ये ले रहे हैं। और क्या सरकार इसके नाम पर इकोनॉमी में घुसी हुई है? क्या वेलफेयर के नाम पर सरकार हर चीज को रेगुलेट करती है कि पेट्रोल पंप में पेट्रोल कितने का बिकेगा, रसोई कितने की बिकेगी, सबको लाइसेंस लेना पड़ेगा? खुद अपनी कंपनियां खोल के बैठी हुई है, लोगों के जीवन में जरूरत से ज्यादा ताक झांक करती है। State is interfering, state is interfering in the regular affair of the people? Answer is yes. राज्य का पुलिस कहीं भी घुस जाती है कल्याण के नाम पर, राज्य की ब्यूरोक्रेसी कहीं भी घुस जाती है। और क्या राज्य के एजेंसियों को कोई आइडिया है कि बाजार को कैसे चलाते हैं? क्या उनको घड़ी कैसे बनाते हैं इसका आइडिया है? क्या बैंक कैसे चलाते हैं इसका आइडिया है? क्या सेल कैसे चलाएंगे, स्टील की इंडस्ट्री कैसे चलाएंगे, क्या उनको ये आइडिया है? क्या उनको बिजनेस करने के का आइडिया रहता है मंत्रियों को, सरकारों को? Answer is no. पचास साल में कैसा बिजनेस किया? HDFC bank, private bank तो आगे बढ़ रहे हैं, सरकारी बैंक डूब रहे हैं। प्राइवेट स्टील की कंपनियां, घड़ी की कंपनियां, एविएशन की कंपनियां आगे बढ़ रही हैं और एयर इंडिया डूब रही है। और उसको बचाने के लिए पैसा टैक्स से लिए जा रहे हो। तो एक तरफ जो कमाना चाह रहे हैं उसको कमाने नहीं दे रहे, उसका गला घोट दिया है। दूसरी तरफ उसके पैसे से सरकार के बड़े-बड़े बिजनेस करने चालू कर दिए, तानाशाही करनी चालू कर दी, लोगों के जीवन में ताक झांक करनी चालू कर दी और बिजनेस चलाना तुम्हें आता नहीं। कल्याण के नाम पर तुमने वेलफेयर स्टेट बनाया था, उसमें तुम करते हो करप्शन। तो क्या ये वेलफेयर स्टेट और इसमें बढ़ती हुई राज्य की भूमिका क्या किसी काम की है? Is it solving any purpose? ये 1950 के बाद लोगों ने सोचना चालू किया। क्या इतनी बात समझ में आई? इस सोच के साथ चीजों को देखा जा रहा है मेरे प्यारे प्यारे लालों। क्या इतनी बात आपको समझ में आई? बताओ एक बार, इतनी बात आपको समझ में आई? इतनी बात समझ में आई तो मुझे बताओ, फिर आगे बढ़ेंगे। शिल्पा, मंजू, यस नो, इतनी बात समझ में आ रही है? Thank you, God bless you. अब ये क्या चाहता है? What is the basic premises of Neoliberalism? 1950 के बाद ये इंग्लैंड में क्या कहते हैं इसको, जरा ध्यान से सुनना, इसको कहते हैं नव उदारवादी विचारधारा। क्या कहते हैं इसको? Neoliberalism, Neoliberalism, नव उदारवादी विचारधारा। ये क्या पुराने वाले ही उदारवाद जैसी है? Is it like the same liberalism? क्या ये पुराने जैसी ही विचारधारा है जो ये कहती थी कि भाई राज्य को इकोनॉमिक एक्टिविटीज में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए? हाँ। लोगों को फ्री छोड़ देना चाहिए, लोगों को फ्री छोड़ देना चाहिए, जो भी एक्टिविटी वो परफॉर्म करना चाहते हैं उनको परफॉर्म करने के लिए every person should be free. हाँ, लोग अपना भला खुद कर सकते हैं। नेगेटिव लिबर्टी के नाम पर इन्होंने चीजें चालू कर दी। आंसर इज यस। इन्होंने कहा कि राज्य rolling back of the state, कि राज्य को कोई भी काम नहीं करना चाहिए, उसके पास ये एफिशिएंसी नहीं है, उसके पास तो ब्यूरोक्रेसी है। तो जहां भी नाक कान मुंह घुसाती है प्रॉब्लम ही करती है। 1950 के बाद इंग्लैंड के अंदर, अमेरिका के अंदर मार्गारेट थैचर, रोनाल्ड रीगन, उन्होंने बोला एलपीजी रिफॉर्म।
कि भाई क्या लेके आओ, निजीकरण लेकर आओ, प्राइवेटाइजेशन लेकर आओ, लिबरलाइजेशन लेकर आओ, प्राइवेटाइजेशन लेकर आओ, ये राज्य को बिजनेस से बाहर निकालो और इकोनॉमिक एक्टिविटीज को फिर दोबारा से क्या करो, प्राइवेट हाथों में बांट। प्राइवेट लोग अपने निजी प्रॉपर्टी चलाने के लिए काम करते हैं और उसी से पूरी दुनिया का सबसे ज्यादा भला है। तो जब काम करेंगे, एफिशिएंसी लाएंगे, कंपटीशन लाएंगे और जीडीपी ग्रोथ बढ़ेगी। राज्य को पीछे करो, इन्होंने कहा rolling back of the state, राज्य को आर्थिक गतिविधियों से बाहर आना चाहिए। क्या ये बात समझ में आई? तो आज आप देख रहे हैं पूरे की पूरी दुनिया में ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है। सरकार भी 1990 में, मेरे प्यारे प्यारे लालों, उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में सरकार ने भी अपनी कंपनियों को बेचना चा, बेचना चालू किया। आप देख रहे हो बैंकों का भी प्राइवेटाइजेशन होता जा रहा है। <clears throat> सरकारी बैंक धीरे धीरे बंद हो रहे हैं, प्राइवेट बैंक धीरे धीरे खुल रहे हैं। क्या ऐसा हो रहा है? The answer is yes. सरकारी बैंक हट रहे हैं और प्राइवेट बैंक बढ़ रहे हैं। सरकार क्या जहां जहां भी स्कूल कॉलेज कंपनी उन्होंने खोल रखी थी, क्या उससे पीछे हट रही है? The answer is yes, बिल्कुल पीछे हट रही है। और इसी को कहते हैं मार्गरेट थैचरिज्म, रोलेंट लैंग्लिज्म, नव उदारवाद। उन्होंने बोला कभी भी जब तक अर्थव्यवस्था में सरकारें इकोनॉमिक स्फेयर में, कैपिटलिज्म में लेसा फेयरिज्म नहीं करेंगी, इस दुनिया का उद्धार नहीं होगा। तो पूरी दुनिया में जो एलपीजी रिफॉर्म चल रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, पूरी दुनिया में <clears throat> तो एलपीजी रिफॉर्म चल रहे हैं, क्या वो एलपीजी रिफॉर्म का कारण क्या ये रॉबर्ट हे, हे, हेयक, रॉबर्ट नॉजिक, मिल्टन फ्राइडमैन थे? और ये पूरी दुनिया जिस चौराहे पर खड़ी है में नव उदारवादी विचारधारा, जहां प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और लिबरलाइजेशन चल रहा है, ये इसी पर आधारित है। Answer is yes. Yes मेरे बच्चों, यस। इसकी मुख्य मुख्य बात क्या है सुनो। <clears throat> राज्य को व्यक्तियों की आर्थिक गतिविधियों में कम से कम हस्तक्षेप करना चाहिए। The main belief that state should at least interfere in the economic activities of the individual. नहीं घुसना चाहिए, कमाने दो, टाटा को करने दो, रिलायंस को करने दो, तुम्हारा बीएसएनएल तो चलता नहीं है, जियो और एयरटेल ही चल जाएगा, तुम्हारी रेलवे <clears throat> तो ढंग से काम करती नहीं है, मेट्रो ठीक से काम करेगी क्योंकि वो प्राइवेट हाथों में है। तो, तो आज की ये दुनिया जो चल रही है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये Neoliberalism पर चल रही है। तो कहता है, जो कहता है राज्य को इकोनॉमिक एक्टिविटीज में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। The, the, the straight forward no no, straight forward no no, state should not intervene in the economic activities of the individual. छोड़ दो, छोड़ दो, उनको किसी भी चीज में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, कुछ भी हो जाए चाहे। They should not intervene, they should not intervene. इस विचारधारा को क्या कहा जाता है? इस विचारधारा को कहा जाता है नव उदारवाद, Neoliberalism. उदारवाद के तीन फेजेस हैं बे, बे, बच्चों। एक है क्लासिक उदारवाद, क्लासिकल उदारवाद, क्लासिकल लिबरलिज्म। फिर इससे बाद हमने देखा था आधुनिक उदारवाद, मॉडर्न लिबरलिज्म।
और तीसरा फेज जिसमें आज हम जी रहे हैं ये है नव उदारवाद। क्या मतलब है इसका? Neoliberalism. We are living in the world of new neoliberalism. ये क्या कहती है? ये विचारधारा कहती है, ये कहती है स्टेट वेलफेयरिज्म पर रोक लगनी चाहिए। राज्य का जो एक कल्याणकारी सिद्धांत है ये बेकार है, घटिया है। इवन आज जो क्यूबा, उत्तर कोरिया, रशिया है, इन्होंने भी इस सिस्टम को छोड़ दिया है, ये भी प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। Even the Cuba, North Korea are on the way of new liberalism. They are also adopting the new liberalism. क्या कहते हैं ये? ये कहते हैं एक तरह से ये पुराने वाले ही लिबरलिज्म को चाहते हैं, जो एडम स्मिथ का लिबरलिज्म था, तो कहता था चीजों को प्राइवेट हाथों में छोड़ दो, उसी का नए रूप से वर्तमान परिदृश्य में दोबारा से वापसी है। क्लासिकल लिबरलिज्म जहां से हम चालू किए थे कि राज्य को सीमित होना चाहिए, वेलफेयर नहीं करना चाहिए। ये जो कंपनियां हैं, रिलायंस की कंपनी है, अडानी की कंपनी है, यही इकोनॉमी को चला सकती है। जब जॉन लॉक आए थे और ये दुनिया पहले आई थी, तो मेरे प्यारे प्यारे लालो, उन्होंने भी यही कहा था कि क्लासिकल लिबरलिस्ट ही इस दुनिया को ठीक से चला सकते हैं। उसी को इन्होंने दोबारा से बात की। पहले क्या था, राज्य केवल पुलिस का काम करता था, हिंसा रोकने का काम करता था, कानून व्यवस्था बनाने का काम करता था। राज्य को उतना ही काम आज भी करना चाहिए जितना क्लासिकल लिबरलिज्म के टाइम पर करता था। State was limited and protectionist. राज्य को केवल पुलिस स्टेट होना चाहिए। पुलिस स्टेट का मतलब क्या होता है? लिमिटेड स्टेट होना चाहिए। लिमिटेड स्टेट का मतलब क्या होता है?
सीमित स्टेट, सीमित राज्य, कानून और व्यवस्था बनाने वाला राज्य, बस उतना ही काम पहले भी था, उतना ही आज करना चाहिए। बाकी लोगों को खुला छोड़ देना चाहिए, वो अपने भाग्य का खुद विधाता है, अपना काम खुद कर लेगा। यहाँ पर आदमी के अंदर दिमाग है, वो एनजीओ के जरिए, सिविल सोसाइटी के जरिए, एनजीओस के जरिए, सिविल सोसाइटीज के जरिए, अर्थव्यवस्था में कैपिटलिज्म के जरिए अपना काम खुद चला सकता है। आप छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। भारत में भी 30-40 साल जो ये कल्याणकारी राज्य की अवधारणा चली है, से क्या हुआ? जीडीपी ग्रोथ डाउन चली गई, करप्शन आ गया, सरकार ने बैंक खोल लिए, पेट्रोल पंप खोल लिए, लेकिन गरीबी नहीं मिटी, जीडीपी ग्रोथ नहीं हुई। जब तक भारत में 1991 में रिफॉर्म नहीं आए तब तक कुछ नहीं हुआ। बोलती है प्राइवेटाइजेशन आने दो, प्राइवेटाइजेशन आने दो। बेरोजगारी कम नहीं कर सकता सरकार, बढ़ गई थी जब सरकार भूमिका में थी बेरोजगारी। आर्थिक असमानताएं तुमने कहा था कम करेंगे, पर क्या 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 तुम कार्य कम कर पाए? The answer is no. Best system है कैपिटलिज्म, इसी पर चलने दो, तुम बस कानून व्यवस्था को बनाओ। Your role is only play a limited function and you should only focus on that. Modern state के नाम पे कि हम कल्याण करेंगे, हम कल्याण करेंगे, हम कल्याण करेंगे, कल्याण के नाम पर तुमने क्या कर दिया? कल्याण के नाम पर तुमने कर दिया अकल्याण, लोगों की जिंदगी में घुस गए, राज्य फैलता चला गया, दैत्य बन गया, जनसाधारण का गला घोट दिया। In the name of welfareism, the political party and the bureaucracy interfere, intervene in the life of ordinary citizen, and they were interfering in each and every things. इसके कारण क्या आ गई? डिक्टेटरशिप आना चाहिए।
डिक्टेटरशिप। बेटा आठ लेक्चर हैं, कल तो संडे है, कल तो मैं बाहर अवेलेबल हूँ, लेकिन अगले हफ्ते आपके लिए छः लेक्चर हैं, अगले हफ्ते आपके लिए छः लेक्चर हैं, सीक्वेंस से लेक्चर हैं। पॉलिटिकल साइंस में हमको 300 मार्क्स के लिए तैयार करना है। We want to get 300 marks, और मैं आपसे हम्बली रिक्वेस्ट करूंगा कि उन सारे लेक्चरों को आप सभी को छः बजे अटेंड करना है। You have to attend all the eight lectures जो कि आपके पंद्रह तारीख तक जाएंगे। आप सब अटेंड करेंगे। मंजू, शिल्पा अटेंड करना, आपकी जो सीक्वेंस से तैयारी है वो यहाँ होती रहेगी और पूरा सिलेबस धीरे धीरे हम कवर करेंगे। उसके बाद और क्लासें होंगी, उनके बारे में भी मैं आपको क्लास के अंदर ही बताता जाऊंगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? I will brief you in the class itself and your job is to ensure 300 plus आपका स्कोर आए। तो भाई तानाशाही हो गया, डिक्टेटरशिप आ गई, तानाशाही आ गई। तो बोला ऐसे तो सिस्टम नहीं चल पाएगा, राज्य अतिवादी बन गए, हाइपर स्टेटिज्म आ गया पूरी दुनिया में, अमेरिका में भी, फ्रांस में भी, भारत में भी। अब आपको क्या करना चाहिए? आपको क्या करना चाहिए? अगर इस तरह की विचारधारा चल रही है तो राज्य को अपने आप को समेटो, कल्याणकारी राज्य को हटाओ। ये जो सुरक्षा जाल के नाम पर आपने दुकानें खोली हुई हैं, काम सिक्योरिटी नेट के आधार पर आपने काम खोला हुआ है, इसको पीछे लाओ, इसको पीछे लाओ, इसको परफॉर्म मत करो। और क्या करो, क्या करो, let the capitalist play the game. Britain और अमेरिका से सिस्टम चालू हुआ। इस Neoliberalism system emerge from Great Britain and United State and western democracy. England में सबसे पहले आया था मेरे प्यारे प्यारे लालों। इंग्लैंड के बाद धीरे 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 जब वहां पर यह देखा गया 1970 में मार्गरेट थैचर इसको लेकर आई और उसने हर एक चीज को प्राइवेटाइज कर दिया। Everything was privatise.
यही एक ऐसी चीज थी जिसमें एक Robert Nozick, Milton Friedman, these are the philosopher, इन्होंने कहा privatisation he, rolling back of the state ही सबसे सही तरीका है, सबसे सही तरीका है, सबसे सही तरीका है, उसी से देश का आगे बढ़ेगा। और उन्होंने जो ये पुराना कैपिटलिज्म था, रिकार्डो वाला, जॉन स्टुअर्ट मिल वाला, उसी को आगे बढ़ाया, उसी को आगे बताया। इसमें सबसे फिलोसफर कोड है कौन है? हेयक। इन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी थी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, the road to the serfdom, the road to the serfdom. उसमें इसने धज्जियां उड़ाई। किसकी? ये जो पंचवर्षीय योजना आप बनाते हो, प्लानिंग करते हो रशिया वालों, इंडिया वालों, ये बेकार है, इसी से किस, किसी का भला नहीं होता, जीडीपी ग्रोथ नहीं होती, प्राइवेटाइजेशन नहीं आता, आपको ये सब काम नहीं करना चाहिए। प्लानिंग की इन्होंने कमियां बनाई। क्यों? कि सरकार सारे कामों में घुस जाती है और इंडिविजुअल लिबर्टी को, आर्थिक स्वतंत्रता को कम करती है। नेगेटिव, वो कुछ काम करना चाहते हैं उस पर नेगेटिव इंपैक्ट डालती है। तो ये योजना का कल्चर का उन्होंने क्या किया? विरोध किया, विरोध किया। उन्होंने बोला ये जो आप पैसा बांटते हो वेलफेयरिज्म के नाम पर, वंचितों के नाम पर, नैनी स्टेट बना के रह गया वो। जिस तरह से एक आया बच्चे का ख्याल रखती है, वैसे स्टेट मुफ्त खोरों को जन्म देता है। ये कभी भी ठीक काम नहीं करेगा। उन्होंने ये बोला कि भाई मार्केट इकोनॉमी को खुद चलने दो, there should be a primacy of the market. आज भी हम ऐसा ही मानते हैं कि बाजार का कंपटीशन, हमारी समझ अपने आप सारी चीजें ठीक कर देगा। उन्होंने भी यही बोला कि बाजार को आगे बढ़ाओ, you should promote, you should promote the market, you should promote the market. तो सरकार क्या करे? What should the सरकार शुड डू? सरकार एक सीमित भूमिका में हो। The role of the government should be very very limited. के बाद रॉबर्ट नॉजिक, उन्होंने तो धज्जियां ही उड़ा दी, बहुत तकड़ा दार्शनिक है रॉबर्ट नॉजिक, सबसे प्रभावशाली दार्शनिक। इसने एक अपनी पुस्तक लिखी थी मेरे प्यारे प्यारे लालों, variation and the structure of objective world. तो सबसे इकोनॉमिक्स पर या आप पॉलिटिकल साइंस पर सबसे तकड़ी बुक कह सकते हैं, इसका नाम है anarchy state and utopia, utopia, anarchy state utopia, anarchy state utopia. इसमें इन्होंने बताया क्या मिनिमम स्टेट होना चाहिए, राज्य बहुत सीमित होना चाहिए और राज्य को टैक्स कम से कम लगाना चाहिए। अमीर लोगों पर टैक्स नहीं लगाना चाहिए, बहुत कम टैक्स होने चाहिए। राज्य को आर्थिक गतिविधियों में नहीं करना चाहिए और उसको सामाजिक लोकतंत्र के नाम पर, गरीबों के कल्याण के नाम पर, सामाजिक न्याय के नाम पर अमीर लोगों पर जो उन्होंने अपनी मेहनत से पैसा कमाया है उनका पैसा छीनना नहीं चाहिए, उनको रेगुलेट नहीं करना चाहिए। They should not regulate them. जब एक आदमी बगैर किसी को हानि पहुंचाए हुए, जब कोई आदमी बगैर किसी दूसरे को हानि पहुंचाए हुए अगर किसी आय को कमाता है, अगर अंबानी ने या टाटा ने अगर किसी को बाधा पहुंचाए बगैर कोई इनकम कमाई है, कोई निजी संपत्ति बनाई है, कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी बनाई है, क्या उसको की प्राइवेट प्रॉपर्टी को किसी को छीनना चाहिए? It's its private property should be, बोला ये बहुत ही लीगल है, बहुत ही सैक्रोसेंट है। अगर किसी ने किसी को हानि पहुंचाए बगैर कोई, चाहे वो कितनी भी संपत्ति कमा ले, अन्य को में हस्तक्षेप करने का कोई अधिकार नहीं है, कोई उसको कोई अधिकार नहीं है। उसने बहुत सारी थ्योरियां दी, इसमें इंटाइटलमेंट की थ्योरी, इसमें कहा कि भाई एक जब फुटबॉल का मैच होता है, ने पूंजीवाद को बढ़ावा देने के लिए एक थ्योरी की, जिसको ध्यान से सुनिएगा दो चार मिनट मेरे प्यारे प्यारे लालो। इंटाइटलमेंट थ्योरी, रॉबर्ट नॉजिक ने जॉन रॉल्स का मजाक उड़ाया, बोला जब एक फुटबॉल का मैच होता है तो लोग फुटबॉल का मैच देखने क्यों आते हैं? Why people come to see the football match? आप इसकी जगह फिल्म का उदाहरण ले लीजिए। जब भी कोई फिल्म लगती है तो लोग क्यों देखने आते हैं? सरकार की वजह से देखने आते हैं? आंसर इज नो। कोई एक्टर अच्छा है और वो कहता है मेरी फिल्म देखने आओगे तो दो रुपए मुझे देना पड़ेगा, बीस रुपए चाहे आप किसी को भी दो, दो रुपए आपको सीधा सीधा अगर कोई मेरी मूवी देखने आ रहा है मुझे देना पड़ेगा। तो बोलता है कि हाँ, अगर वो दो रुपए मांग रहा है और वो उसने अच्छा काम किया है तो लोग उसे दो रुपए मिलेंगे। फुटबॉल मैच में अगर पेले अच्छा खिलाड़ी है और वो इसके एवज में कोई इनकम मांग रहा है तो उसको ये इनकम मिलनी चाहिए। और किसी को भी क्या उसकी इस इनकम को रेगुलेट करना चाहिए? नहीं, क्योंकि वो इतना अच्छा खेलता है, वो मूवी स्टार इतना अच्छा है, जो दर्शक आए हैं वो उसको देखने आए हैं। तो उसको रेगु-, अगर किसी आदमी ने, लॉक ने भी ये बोला है कि अगर किसी आदमी ने मेहनत करके कोई पूंजी कमाई है तो वह, वह संपत्ति उसकी है, इस प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू हिम। और मेरे प्यारे प्यारे लालकों, बालकों, उस प्रॉपर्टी को किसी अन्य व्यक्ति को छीनने का कोई अधिकार नहीं है, राज्य को पर टैक्स लगाने का भी अधिकार नहीं है। इसलिए उसने बोला टैक्स कम से कम होने चाहिए, टैक्स कम से कम होने चाहिए, टैक्स बहुत ही कम होने चाहिए। फिर अगर टैक्स कम से कम होने चाहिए, ये नववादी विचारधारा इसीलिए पूरी दुनिया में आगे बढ़ रही। फिर ये दुनिया कौन चलाएगा फिर? गरीबी अमारी की खाई को कौन बढ़ाएगा? अगर रॉबर्ट नॉजिक के सिद्धांत की प्रॉब्लम क्या है, एक बार यस करो, फिर इसकी कमियां दो चार मिनट में देखते हैं, फिर क्लास को एंड करेंगे। फिर परसों क्लास होगी, आठ क्लासें हैं आपकी, देयर आर एट क्लासेस। अब इसकी कमियां देखो, what is the weakness of this theory. ये काम करने लगी, ये थ्योरी काम करने लगी, सरकारों ने इसके ऊपर क्या कर दिया, सरकारों ने इसी के ऊपर, लेक्चर छठा है, पांचवा लेक्चर मैं ले चुका हूं, this is lecture number six. आपको सारे लेक्चर अटेंड करने हैं, मंडे से आपकी छः बजे क्लास चलेगी, you have to attend all the lectures. क्या ये बात समझ में आई? You have to attend all the lecture. आओ मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, देखो, क्या हम विकलांगों को पेंशन देना छोड़ दें? क्या हम लोगों को भूखे मरने के लिए छोड़ दें? क्या गरीबी लोगों को अगर हम ऐसे ही छोड़ देंगे, उनको अच्छी शिक्षा और हेल्थ नहीं देंगे, एजुकेशन नहीं देंगे, या कोरोना में खाना नहीं देंगे, क्या काम चलेगा? अगर हम आप उनको शिक्षा नहीं देंगे, स्वास्थ्य नहीं देंगे, क्या काम चल पाएगा? नहीं चल पाएगा। अगर बाढ़ में लोग डूब रहे हैं, बाढ़ में, फ्लड में लोग डूब रहे हैं और राज्य उनकी मदद नहीं करेगा, प्राइवेट हाथों में चीजों को छोड़ देगा, तो क्या कभी आर्थिक असमानता दूर हो पाएगी? अगर इसकी इस थ्योरी को मान लिया जाए, प्राइवेट ही सब कुछ कर लेंगे, क्या इकोनॉमिक इनइक्वालिटी दूर होगी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? क्या गरीबी मिटेगी? गरीब कभी आगे बढ़ पाएंगे? Poverty can be removed, poverty can be removed. क्या किसी तरीके से गरीबी मिट सकती है? The answer is no. 2008 में बड़ा मौज से रॉबर्ट नॉजिक, मिल्टन फ्राइडमैन अपनी फिलॉसफी को आगे बढ़ा रहे थे, लेकिन 2008 में पूरी दुनिया में मंदी आ गई। There was a slow down, Lehman Brothers डूब गया।
लोग भूखों मरने लगे। तो दोबारा से बोला गया, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, हमको क्या करना पड़ेगा? अगर हम अर्थव्यवस्था को, अगर इस दुनिया को टेबल बनाना चाहते हैं, अगर हम इस दुनिया को बढ़िया बनाना चाहते हैं, तो हमको क्या करना पड़ेगा? हमको राज्य की भूमिका को एकदम से हम पीछे नहीं हटा सकते, राज्य की भूमिका हमको बनाए रखनी पड़ेगी। We need to ensure that state role is there. हम राज्य की भूमिका को कम नहीं कर सकते और 2008 के बाद ये पक्का हो गया। इसलिए रॉबर्ट नॉजिक को मिल्टन फ्राइडमैन की विचारधारा को अच्छा नहीं माना जाता है। These are not consider to be the best policy. इनका क्रिटिसिज्म किया जाता है कि ये तो दोबारा से कैपिटलिज्म को ला रहे हैं, आर्थिक विषमताओं को बढ़ा रहे हैं। वैसे ही आर्थिक विषमताएं बहुत हैं। एलपीजी रिफॉर्म के बाद क्या आर्थिक विषमताएं बढ़ी है मेरे प्यारे प्यारे लालों? The answer is yes, आर्थिक विषमताएं बढ़ी, बहुत ज्यादा बढ़ी हैं, बहुत ज्यादा बढ़ी हैं। अब अगले लेक्चर में जब हम मिलेंगे तो हम प्लेटो की बात करेंगे। सीक्वेंस से मैं आपको पढ़ाता जाऊंगा and we will discuss Plato and everything. हम प्लेटो की बात करेंगे। पॉलिटिकल साइंस में सारी चीजों को हम सिस्टमेटिक रूप से देखेंगे, ठीक है। किसी को भी एडमिशन लेना है Unacademy पर, पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल यहाँ मैं पढ़ा रहा हूँ, जीएस में GS paper two, GS paper four में पढ़ा रहा हूँ, GS paper two, GS paper four और पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल। Unacademy पर बहुत सारे बैचेस चालू होने वाले हैं, जिसको भी एडमिशन लेना है और टॉप 50 में रैंक लगाना है, this is the referral code. आ जाओ, तैयारी बेहतर रूप से करिए, मजबूत रूप से करिए और आगे बढ़िए। अब हम मिलेंगे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों मंडे को। मंडे से आपके लिए 8 लेक्चर पॉलिटिकल साइंस पर फ्री आएंगे, सिस्टमेटिक रूप में आएंगे। जैसे 7 बजे डेली क्लास होगी मंडे से। पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल में आपके 300 मार्क्स आए, इसके लिए कटिबद्ध हैं। नोट्स भी आपको सारे के सारे मिल जाएंगे। You will get all the notes, ठीक है। बस मुझे just follow me on Unacademy, GS paper two, GS paper four और पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल में आपको सारी चीज़ें बढ़िया तरीके से मिल जाएंगी। जल्दी से एडमिशन ले जो लोग भी लेना चाहते हैं रजनीश IAS रेफरल कोड के साथ। आज की क्लास में इतना ही मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। आशा करता हूं कि आपको नव उदारवाद समझ में आया होगा। Thank you very much, God bless you.